अभ्यास साठ। महोदय, मैं यह कहना चाहता हूँ कि इधर देश के सामने जो स्थितियाँ आई है और विशेष रूप से आपातकालीन स्थिति के अंतर्गत जो हमारे देश में स्थिति आई है, उससे देश के सम्मुख एक प्रश्न आ गया है और वह प्रश्न यह आया है कि यह देश और इस देश के नेताओं में किसका फैसला होना चाहिए और किसका फैसला प्रमुख होना चाहिए। पिछले दिनों का अनुभव यह रहा है कि स्वतंत्रता के बाद जितने भी प्रगतिशील विधेयक या कानून आए हैं, उनको लेकर हमेशा जो हमारी अदालतें रही, उन अदालतों ने जनता के विरुद्ध फैसला दिया। हम इन विधेयकों द्वारा जनता की सेवा करना चाहते थे। कल ही बीड़ी वर्करों के संबंध में जो चीज़ हमने पास की है, उन्नीस में हमने इसी संबंध में यानी बीड़ी वर्करों और सिगार वर्करों के संबंध में कोई कानून पास किया था, लेकिन उसको भी वहाँ रोक दिया गया और इस तरह से यह मामला छः आठ वर्षों तक लटका रहा। सवाल यह है कि इस समय हम क्या अपने देश में ऐसी स्थिति लाना चाहते हैं कि इस सभा को जिसको आप संसद कहते हैं, राज्यसभा और लोकसभा, उसको संविधान में संशोधन करने के संबंध में मौलिक अधिकार होने चाहिए, क्योंकि समय बदल गया है, समाज का इतिहास बढ़ता है। समाज के इतिहास में कभी आदिम प्रथा आई और उसके बाद पूंजीवाद का युग संसार में आया। अब संसार में दूसरा युग आ गया है। अब संसार में इधर उधर परिवर्तन आ रहे हैं।
और यह एक समाजवादी प्रणाली की ओर जा रहा है। यह प्रणाली यह है कि जिस प्रकार से समाज का उत्पादन कम होता है, सारे का सारा समाज जब मेहनत करता है, उत्पादन करता है तो उसका स्वामित्व सारे समाज को मिलना चाहिए। Paragraph change. आज जो बड़ी विडंबना है, वह विडंबना यह है कि उत्पादन प्रणाली में सारा समाज हिस्सा लेता है, लेकिन उसका लाभ थोड़े ही मुट्ठी भर लोगों के हाथों में होता है। यह जो राज्यसभा या लोकसभा है, जो संसदीय प्रणाली है, उसका मूल तत्व यह है कि हम जनता के प्रतिनिधियों को अधिकार दे और अदालतों को अधिकार न रहे। अदालत के जजों को यह अधिकार न रहे कि वह जब चाहे हमारे कानूनों को तब्दील कर दे। जनता के प्रतिनिधि जिस चीज़ को स्वीकार करते हैं, उसको वे नामंजूर कर देते हैं। इसके संबंध में हमारी जो मांग है, वह यह है कि संविधान में संशोधन करने के संबंध में अक्सर लोकसभा और राज्यसभा में जो बिल आया करते हैं, उनका मूल तत्व यह है कि जनता के प्रतिनिधियों को अधिकार दिया जाए और उनको प्रभुत्व दिया जाए। इसके संबंध में एक बात मैं कहना चाहता हूँ कि राज और उसके बाद मैं अपना भाषण समाप्त कर दूँगा। इस संबंध में स्वर्गीय पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि हम एक नए भारत का निर्माण करें, वह सपना हम देखते हैं। समाप्त।